जय माता दी दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का vrat tyohar upay चैनल में। दोस्तों, करवा चौथ का व्रत बहुत जल्द आने वाला है। इस व्रत के लिए हम सभी सुहागिन महिलाएं पूरे साल इंतज़ार करती हैं। इस व्रत को रखने से हमारे पति की उम्र लंबी होती है, उनको सुख समृद्धि मिलती है। इसलिए यह व्रत सभी सुहागिनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। दोस्तों, करवा चौथ का व्रत निर्जला रखा जाता है और पूरे दिन बगैर पानी पिए, बगैर कुछ खाए पिए, रात में चंद्रमा के दर्शन करने के बाद, उनको अर्घ देने के बाद हम इस व्रत का पालन करते हैं। यूँ तो करवा चौथ का व्रत बहुत ही मुश्किल व्रतों में से एक है। ख़ास तौर पर इस व्रत को मुश्किल इसलिए भी माना जाता है क्योंकि इससे जुड़े हुए जो नियम हैं वो बहुत ही कठिन होते हैं, लेकिन उन नियमों को मानना भी उतना ही ज़रूरी होता है। इसीलिए आज के वीडियो में मैं आपको उन सभी नियमों के बारे में बताने वाली हूँ करवा चौथ के, जो कि आपको ध्यान में रखने हैं जब आप करवा चौथ का व्रत करेंगी। ख़ास तौर पर वो महिलाएं इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखें और सुनें जो कि पहली बार करवा चौथ का व्रत रखने जा रही हैं। क्योंकि दोस्तों, अगर आप कोई भी व्रत करते हैं, अगर आपको उसका संपूर्ण फल ना मिले, आपसे कोई भूल चूक हो जाए अनजाने में भी, तो उस व्रत को रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, बल्कि आपको हो सकता है कि उसका दुष्परिणाम झेलना पड़ जाए। इसलिए ये बेहतर होगा कि किसी भी व्रत को रखने से पहले आप उससे जुड़े हुए नियमों की जानकारी ले लें। इसलिए करवा चौथ व्रत से जुड़े हुए कुछ खास नियमों को आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए। ध्यान से देखिएगा ये वीडियो और पूरा देखिएगा, कोई भी नियम आप मिस मत करिएगा। वीडियो को आगे बढ़ाएंगे दोस्तों, लेकिन उससे पहले आप जल्दी से चैनल को Subscribe कर लें। तो दोस्तों, एक एक करके मैं आपको वो सारे नियम बताने वाली हूँ, तो आप ध्यान से सुनिए। करवा चौथ के दिन किन नियमों का पालन करना है आप सभी को। सबसे पहला नियम तो यही है दोस्तों कि आपको करवा चौथ के व्रत के दिन देर तक नहीं सोना है। सूर्य उदय होने से पहले ही आप उठें, नहाएं धोएं, स्नान करें, पूजा पाठ करें, भगवान का ध्यान करें और अपने व्रत का संकल्प लें। देर तक सोना बहुत ही अपशगुन माना जाता है करवा चौथ व्रत के दिन या फिर किसी भी सुहाग से जुड़े हुए व्रत के दिन। तो जल्दी उठें और जल्दी से पूजा की तैयारी करें। दूसरा नियम भी आप ध्यान से सुनिए दोस्तों। दूसरे नियम के अनुसार आपको करवा चौथ व्रत के दिन काले रंग के कपड़े बिल्कुल भी नहीं धारण करने हैं। चाहे वो काले रंग की चुनरी हो, सूट हो, लहंगा हो या साड़ी हो, बिल्कुल भी काले रंग को आप पूरी तरह अवॉइड करें, क्योंकि काले रंग को अशुभ माना जाता है। ख़ास तौर पर मांगलिक कार्यों में तो काले रंग को बिल्कुल भी नहीं पहना जाता है। कोशिश करें कि करवा चौथ के व्रत के दिन आप लाल रंग के कपड़े पहनें। लाल रंग सुहाग की निशानी होती है और बहुत ही शुभ माना जाता है।
तीसरे नियम के अनुसार करवा चौथ व्रत रखने के दिन आप किसी भी बड़े या छोटे से अपशब्द ना बोलें, ना ही उन पर गुस्सा करें और ना ही मन में गुस्से को लेकर आएं। क्योंकि आप जब भी कोई पूजा करते हैं, व्रत करते हैं, अगर आपका मन शांत नहीं है, आपके मन में गुस्सा है, द्वेष है, किसी के लिए चिढ़न है, तो आपका व्रत सफल नहीं माना जाता है। तो कोशिश करें व्रत वाले दिन आप पूरे दिन बिल्कुल खुश रहें, आपके मन में कोई भी द्वेष भाव ना आए। दोस्तों, चौथे नियम के अनुसार आपको जिस दिन आपका करवा चौथ का व्रत हो उस दिन घर के किसी भी सोते हुए सदस्य को नहीं जगाना है। अगर कोई सो रहा है उन्हें सोने दीजिए, आप उनको बिल्कुल नहीं जगाएंगी, ये बहुत ही अशुभ माना जाता है। पांचवें नियम के अनुसार करवा चौथ के व्रत के दिन आपको सफ़ेद रंग की किसी भी चीज़ का दान नहीं करना है, किसी को वो चीज़ उधार में नहीं देनी है। अगर कोई पड़ोसी भी आपसे कोई भी ऐसी चीज़ मांगने आ जाए सफ़ेद, जैसे कि चावल है, दूध है, दही है, चीनी है, तो इस चीज़ को आप अपने हाथ से बिल्कुल भी नहीं देंगी। सफ़ेद चीज़ का दान करने से ख़ास तौर पर करवा चौथ के दिन चंद्रदेव आपसे नाराज़ हो सकते हैं और उस चीज़ का आपको दुष्परिणाम भी झेलना पड़ सकता है। तो ध्यान रहे, करवा चौथ व्रत के दिन सफ़ेद चीज़ का दान भूल कर भी ना करें। छठे नियम के अनुसार करवा चौथ व्रत के दिन आपको किसी भी तरह की नुकीली चीज़ों से दूर रहना है। जैसे कि सिलाई कढ़ाई की जो चीज़ें होती हैं, कोई चीज़ अगर कोई कपड़ा फट गया है और आपको इमरजेंसी में सिलना पड़ रहा है तो वो काम आप बिल्कुल ना करें, किसी और से करवाएं लेकिन आप ना करें, क्योंकि नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल करवा चौथ के दिन करने को निषेध माना गया है। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। सातवें नियम के अनुसार करवा चौथ व्रत के दिन आप अपने मन में किसी भी पराये पुरुष के बारे में कोई भी ख्याल ना लाएं, ना ही उनके बारे में सोचें, क्योंकि यह व्रत हम अपने पति की लंबी उम्र और उनकी सुख समृद्धि के लिए करते हैं। ऐसे में अगर आपके मन में किसी भी पराये पुरुष के बारे में कोई भी ख्याल आता है तो आपका व्रत भंग हो जाएगा और इस व्रत का दुष्परिणाम भी आपको झेलना पड़ सकता है। आठवें नियम के अनुसार आपको करवा चौथ व्रत के दिन अपने घर में तामसिक भोजन बिल्कुल भी नहीं बनाना है। घर में शुद्ध और शाकाहारी भोजन ही बनना चाहिए। मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज, इन सब चीज़ों को आपको करवा चौथ के दिन बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। आप हो सके तो अपने पति को भी इस बात के लिए राज़ी करें कि वो करवा चौथ के दिन कहीं भी बाहर का खाना ना खाएं और ना ही घर में मांस मदिरा का सेवन करें।
नौवें नियम के अनुसार दोस्तों, करवा चौथ व्रत के दौरान यानी जिस दिन आपका करवा चौथ है उस दिन आपको आपके पति के साथ कोई भी किसी भी तरह का शारीरिक संबंध नहीं बनाना है। आपको पूरी तरह स्वच्छता से और शुद्धता से इस व्रत को रखना है। इस बात का ध्यान आपको ही नहीं आपके पति को भी रखना है, वो भी इस नियम का पालन जरूर करें। दोस्तों, जो भी नियम मैंने करवा चौथ से जुड़े हुए आपको बताए हैं, मैं आशा करती हूँ इन नियमों का पालन कर कर ही आप करवा चौथ का व्रत करेंगे और माँ करवा की कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी। आपके घर में सुख समृद्धि आएगी, पति को दीर्घ आयु प्राप्त होगी। इसी आशा के साथ मैं अपने वीडियो को समाप्त करती हूँ। वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए vrat tyohar upay चैनल। जय माता दी।